असलाम अलेकुम आयूटूब फैमली कैसे हैं आपसे वलकम बाक टो मैं चानल उमेश कचन में आपसे भी कफिर से स्वागत है फ्रेंड्स आज मैं बनाने वाली हूँ मेरे किचन में क्रिस्पी फ्राइड बीफ ये क्रिस्पी फ्राइड बीफ एकदम हम केफ से स्टाइल में बनाएंगे जिसे की बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची रहेगा फ्रेंड्स आप इस रेसिपी में बीफ की जगा पर मटन या फी चिकन भी यूज कर सकते हो तो चलें बिना किसी दरी की रेसिपी बनाना स्टाट करते हैं वीडियो स्टाट करने से पहले अगर आप सबने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल एकन दबाना ना भूर लें सबसे पहले हम एक बड़ा बॉल ले लेंगे और उसमें डाल देंगे एक बड़ा चमच सोया सॉस और फिर इसमें ढाल देंगे एक अंडे में की सफभी तो एक अंडे को फूड़ कर मैंने उसमें से येलों पाट क्याट को अलग कर दिया है हम इस रेसिपी में सिर्फ अंडे की वाइट यानि सफेध हिसा ही यूज़ करेंगे एक चम्मच अद्रक लेजुन का पेस्ट एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर आधा छोटा चम्मच गरम मसाला एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर आधा छोटा चमच हल्दी पाउडर और एक पैकेट मैगी मसाला फ्रेंड्स मसाला मैजिक डालने से क्रिस्पी फ्राइड बीफ में बहुत ही अच्छा फ्लेवर और टेस्ट आता है एक पैकेट मैगी मसाला मैंने इसमें डाल दिया और साथ ही डाल देंगे एक छोटा चमच नमक या फिर नमक स्वादा नुसार अब इन सारे मसालों को मिक्स कर देंगे ताकि सारे मसाले अच्छे से आपस में मिल जाए सारे स्पाइस को मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है अब हम इसमें डाल देंगे बीफ फ्रेंड्स ये आधा किलो बीफ मैंने लिया है और इसके बहुत पतले पीसस मैंने कराए हैं गोश को मैंने अच्छे से साफ करके तिन चार पाने से वाश कर लिया है अब हम इन बीफ के पीसस को स्पाइसस में डाल देंगे और इसको अच्छे से मैरिनेट कर लेंगे पहले अपने हाथों को साफ कर लें और फिर इस गोश को मसाले में अच्छे से मिला लें और इसे मैरिनेट कर लें गोश को मैंने मसालों के साथ अच्छे से मिला लिया है अब इस गोश को 10-15 मिनेट तक हम साइड में रख देंगे अब एक बरतन ले लेंगे या फिर कोई बड़ी प्लेट ले लेंगे और उसमें डाल देंगे एक कप मैदा यानि All-Purpose फ्लोर और साथ ही डालेंगे आधा कप चावल का आटा यानि राइस फ्लोर चार बड़े चमच कॉन फ्लोर एक छोटा चमच नमक या फिर नमक स्वाद अनुसार और इसमें डाल देंगे दो बड़े चमच कॉनफ्लेक्स यह बिल्कुल ऑप्षिनल है अगर आपके घर पर कॉनफ्लेक्स हैं तो आप इसे ज़रूर डालें कॉनफलेक्स को अपने हतेली पर डाल कर इसे कुछ करके डालेंगे कॉनफलेक्स को डालने से क्रिस्पी फ्राइट बीफ में बहुत ही अच्छा क्रंचिनस आता है और फिर इसमें डाल देंगे एक चम्मच चिली फ्लेक्स यानि खुटी हुई लाल मिर्च और साथ ही डाल देंगे आधा छोटा चम्मच खुटी हुई काली मिर्च आप काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हो आधा छोटा चम्मच बीफ मसाला और फिर इसमें डाल देंगे एक मैगी मसाला का पैकेट अब इन सारे सुखे मसालों को अपने साफ आतों से अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि मैदे में जो हमने spices डाले हुए हैं वो आपस में अच्छे सिम्र जाए क्रिस्पी फ्राइट बीफ बनाने के लिए सारे मसाले बिल्कुल तयार हैं यह मैदे की कोटिंग है और यह बीफ जिसको हमने मेरिनेट करके रखा था अब इस घोश के پीसस को एक एक करके इस आटे में डालेंगे और अच्छी तरहा सी इसकी कोटिंग कर लेंगे इस गोश के पीसस को आटे में अच्छे से दबाएंगे ताकि इसके ओपर कोटिंग अच्छे से आ जाए और इस कोटिंग किये हुए गोश के पीसस को हम प्लेट में रख लेंगे अब इसी तरह से मैरिनेट किये हुए गोश के पीसस को एक एक करके आटे में डालेंगे फ्रेंड्स यहां पर आप देख सकते हो मैंने गोश के पीसस को कोटिंग कर लिया है अब हम इने डीप फ्राइ करेंगे मैंने तेल को अल्रेडी गरम होने के लिए रख दिया है इन बीफ के पीसस को फ्राइ करने के लिए तो यहां पर तेल अच्छे से गरम हो चुका है अब हम ग्यास के फ्लेम को मीडियम पर कर देंगे और इन गोश के पिसस को इसमें के करके डाल देंगे जब आप गोश के पिसस को तेल में डाल रहे हों तो ग्यास का फ्लेम मीडियम पर ही रखें अगर आपने इन गोष के पीसस को high flame पर deep fry किया तो गोष बाहरे से पक जाएगा लेकिन अंदर कचा ही रहेगा अब इन गोष के पीसस को बाहरे से crispy और golden brown होने तक medium flame पर fry करेंगे तो ये देखे friends हमारे बीफ के पीसस बाहरे से crispy और golden brown हो चुके हैं और ये अंदर से भी अच्छे से पक चुके हैं, अब हम इने एक तिशू पेपर में निकाल लेंगे ताकि एक्स्ट्रा जो भी तेल है वो तिशू पेपर में आ जाए अब इसी तरह से हम सारे बीफ के पीसस को एक एक करके तेल में डालेंगे और क्रिस्पी गोल्डन बरन होने तक फ्राइ कर लेंगे फ्रेंड्स ये क्रिस्पी फ्राइड बीफ बहुत ही टेस्टी होते हैं और क्रंची भी जिस तरह से आप KFC खाते हो उसी तरह से इसका टेस्ट भी होता है अगर आप बीफ नहीं खाते तो मटन के साथ भी आप इस रेसिपी को बना सकते हो बहुत ही मज़िदा रेसिपी है आपको जरूर पसंद आएगी घर पे ही आप इस तरह के ईजी और मज़िदा रेसिपी बना कर एंजॉई कर सकते हो तो यह देखें दोस्तों हमारी क्रिस्पी फ्राइड बीफ की रेसिपी बनकर तयार है क्यों लग रहें ना एकदम के एफसी जैसा आप इस तरह के रेसिपी बनाएं और इस रेसिपी को शेयर करें अपने फैमिले मेंबर्स और फ्रेंड्स के साथ अगर आपको यह रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो के निचे जो लाइक का बटन है उसे क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि जब भी मैंने रेसिपी वीडियोस अप्लोड करूं सब्सक्राइब नोटिफिकेशन आपको मिलें फिर मिलत आई हुआर और मैंने रेसिपी जजरिंग।